तो जैसा कि घर में बड़े लोग कहते हैं, जब भी हम कोई नई चीज खरीते हैं, तो उसकी शुरुआत मीठे से करनी चाहिए, यानि कि उसमें हमें कुछ मीठा बनाना चाहिए, तो वही मैं इसमें आज कुछ मीठा बनाने जा रही हूँ, तो आज मैं आपके वाक्त मिनोत क कुकर की जो की 5.5 लिटर का है, उसकी अन्बॉक्सिंग, रिव्यू और उसको कैसे यूज करते हैं, वही शेयर करने वाली हूँ, तो हलो एवरीवन, वेल्कम बैक तो माई चैनल, I hope you all are doing well, मैं हूँ प्रगती, तो चलिए आईए, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, यह मेरे अन्बॉक्सिंग के वीडियो की पिच्चर से, अगर आपने यह वीडियो नहीं देखे हैं, तो इनके लिंक मैं नीचे डिस्प्शन बॉक्स में देदूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं, इस प्रेशर कुकर को मैंने एमाज़ों से परचेस किया था, और इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरह की हमें मिली है, और यह इस्टील का है, एक कुकर है, जिसको मैंने order किया है जब मैंने इस pressure cooker को buy किया था तो मुझे थोड़ा सा doubt था कि इसका जो उपर का लेड़े है वो अच्छे से work करेगा नहीं करेगा क्योंकि हम normally अपने घर में जो pressure cooker use करते हूं वालग type के होते हैं इस cooker को मैंने first time use करने वाली हूँ तो मुझे थोड़ा सा doubt था इस pressure cooker को लेकर तो इसलिए मैं इसका वीडियो आप लोग शायर कर रहे हूं अगर आप इस टाइप को कोई कर बाय करना चाते हैं तो हो सकता है यह वीडियो आपके लिए helpful हो जाए इस cooker को बाय करने से पहले मैं प्रस्टीज का pressure cooker order करने वाली थी बट उसका जो उपर का लेड था वो काफी बलकी सा लग रहा था मुझे और सको क्ली करना चफ थाथ सोट गर करने का एक मैं न यहां की बट इसका अरॉपर के और ऊपर मुझे करने करना काफी एजी नहीं और यूज़ करना दे और यूज़ करो कि पड़ेते तो आये चलिए इसको ओपन करते हैं तो इसका जो कैपसिटी वह 5.5 लिटर की है और जो इसकी वारंटी है 24 मत ही है तो चलिए आए देखते हैं कैसा निकलता है अभी हमने इसको ओपन कर लिया है तो उपर इसमें यह वनोत की बुकलेट दी भी है तो इस तरीके से आप इसको रीड कर सकते हैं बाद में और इसमें यह वारंटी कार्ट दिया हुआ है और यहां पर सबसे उपर हमें देखने के लिए मिलती है विसल में जो नॉर्मल कुकर में होती है विसल उसी टाइप की विसल दीवी इसमें प्रेशर कुकर की और जो उपर का लिड है यह मुझे इस प्रेशली काफी अच्छा लगा यह विडियो शेयर करूंगी अब जो इसका इसकेंड वाला लिड मैंने ओपन किया यह भी काफी है और इसको हम एजा स्टेनर यूज कर सकते हैं जैसे कि हम कुछ भी बॉयल करते हैं उसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा वाटर होता है इसमें स्टेन कर सकते हैं और यह इसमे काफी हैवी लग रहा है जो इसके नीचे का बेस आप इसको इंडेक्शन पे यूज कर सकते हैं और बहुत जादा है कोई भी हैवी कोगिंग करेंगे यह कोई पी ऐसी करेंगे तो इसमें आपकी कोई भी सीच बंड नहीं होगी तो इस तरीके से हमारा बाउल बन जाता है औ बाकि जो लास्ट वाला जो हमारा लेड है वह मारा फ्लेशर कुकर का में लेड है इसके अब तक मुझे दो बैस पार्ट लगें हैं इसको एजा कढ़ाई भी यूज कर सकते हैं और इसमें किसी भी चीज को चलाना बहुत ही असान होगा और इसका लेड है जो उसको क्लीन करना भी बहुत इजी है पाकी तो इसको यूज करने के बाद में आपको बताऊंगी वाट अभी फिलाल इसको बंद करना है वह बहुत ही इजी है इसमें एक एरो दियावाए साइड में वहां पर आप इसको बीच में जॉइंड करेंगे तो उसके बाद यह बहुत बंद हो आप किनारी और शुल चुलाना है अगर ऑपनी खीर को सिंपर रख कर चोड़ देते यह लीचे के बेसमें तो आप आपनी खीर को बनाने के लिख जाओ इसमें फैसके मिल्क बाइल की मिल्क डालिया और इसको ढख कर रग दिजिए अराूं parf двухопmetal के तो आपकी खीर अपने आप बन जाएगी बाद में आप ड्राइफूट और शुगर डाल दीजिए तो उसके लिए भी आपको कोई ज्यादा एफट करने की ज़रूरत नहीं पड़िए तो लगबक मेरी खीर अभी बनके रेडी हो चुकिए बस मैं लास में ड्राइफूट से अगर आप खीर बनाते हैं तो अगर आप यह मिल्क पाउडर डालें तो आपके खीर का जो टेस्ट है वह और भी बेटर हो जाएगा अगर आपके पार सोड़ा सा मिल्क पाउडर परा है तो लास में अप अपनी खीर में आड़ कीजिए तो फाइनली खीर तो बन चुकी है और आप हम लोग जा रहे हैं खीर को इंजॉय करने तो नेक्स्ट में आपको इसमें कुछ और चीज बना के दिखाऊंगी तो अब इस प्रेशर कुकर की में टेस्टिंग होने जा रही है मैंने इसमें छोले बॉयल करने रखे है तो देखें यह ठीक से वर्क करता है कि नही दूब अधिये जिसमें मुझे थोड़ा सा डाउट था वह मेरा डाउट लियर हो चुका है कि मैं तो अब मैं आपको दिखाते हुए को एरो कहां पर दिया यह देखिए यहां पर छोटा सा एरो दिया हो है इस एरो को आपको अपना जो प्रेशर कुकर का सेंटर वाला पार के सब्सक्राइब कर दोगे करेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि दोनों जगों पर जो गाप है वह इक्वल होना चाहिए ऐसा नहीं एक साइड आपका जो gap है वो कम है और दूसरी साइड जादा है बस आपको इतना ही चेक करना है जो हम कोई नई चीज खरीते हैं तो थोड़ा सा उसको यूज करना लगता है बड़ जब आप इसको डेली रेगुलर यूज करेंगे तो आपको इसको बंद करना और खोलना बहुत ही ईजी लगेगा अभी मेरे यह यूज करने के लिए आदत में आ चुका है यह प्रेशर को कर तो अगर आपको मेरा यह वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग करके दिखा रहे हैं क्योंकि मेरे एक हाथ में फोन है तो देखिए एक हाथ से भी आप इसको ऊपन कर सकते हैं तो मुझे बस यह प्रेशर को कर बहुत ही पसंद आया है तो अगर आप इसको बाय करना चाहते है तो इसका लिंक मैं आपको डिश्यम बाक्स में दे दूंगी तो आप अपने चेक कर सकते हैं, बीच बीच में आते रहते हैं, तब आप इसको बाई करेंगे तो आपको और भी सस्ता पड़ेगा, तो देखिए हमारे जो छोले हैं, वो भी बहुत अच्छे से बॉयल हो चुके हैं, नॉर्मल कोकर की तरह से में नॉर्मली विसल उतनी ही व पर एंड करती हूँ, थाइंक यू सो मच पर वाचिंग मैं वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, बाई बाई